खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट दीजे सरकार निया योजना लागू करें साथी ये भी कहाए कि कोरोना ने तीन महिने में अर्थवसा को नश्ट किया है सरकार ने बाइस बार तेल के दाम बढ़ाए हैं सरकार के पास पैसे की कोई कमी नहीं है चीन ने देश की पवित्र भूमी चीनी है तेल की कीमत कब ने अंतरण में लाएगे सरकार राहू कांधी ले ये भी पूछा तो लगातार विपाक्ष अमला बर है और हर रोज चाहे राहू कांधी हो सोनिया गांधी अवेशा निशाना साथ रहे हैं और अभी तक सिर्फ चीन के मुद्धों को लेकर निशाना साथ रहे थे लेकिन फिष्टे कुछ दिरूं से यहां पर जो पैट्रोल और डीजल के कीमते बढ़ रही है पिछले तीन महीनों में कोरोना ने हिंदुस्तान के अर्द्विवस्ता को नश्ट कर दिया है जबरदस चोट लगी है बहुत नुकसान हुआ पूरा देश जानता है सबसे ज़ादा नुकसान सबसे ज़ादा चोट गरीबों को मजदूरों को मध्यम वर्द को और सैलरीड क्लास को हुआ हमने सरकार को तीन चार बार सुझाव दिया नियाई योजना जैसी एक योजना लागू कीचे पर्मनिट ना हूँ छे महीने के लिए चलाइए सरकार ने मना कर्ति एक बार नहीं तीन-चार बार उन्हों ने मना किया कारण क्या दिया उन्होंने कहा चांच की हमारे पास पैसा नहीं है मैं देश को याद दिल आना चाहता हूं कि सरकार ने लाकों करो रुपए 15 सबसे अमीर क्रोनी कैपिटलिस्स का टैक्स माव किया था और पिछले 3 महिनों में नरेंदर मोदी की सरकार ने पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाए हैं 22 बार उन्होंने पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाए पैसे की कोई कमी नहीं है तीन लाख करोड रुपए सरकार के पास है तो नरेंद्र मोदी जी नियाय योजना जैसे योजना लगू कीजिए 6 महिने के लिए चलाइये और हर गरीब परिवार को 7500 रुपए महिना का दीजिए नरेंद्र मोदी जी से सब़ाते पूरा देश जानता है कि चाइना ने हिंदुस्तान की पवित्र जमीन छीनी है हम सब जानते हैं कि चाइना लदाक में चार जगे अंदर बैठा हुआ है नरेंदर मोदी जी आप देश को बताइए चाइना की फोज को आप हिंदुस्तान से कब निकालेंगे और कैसे कि चाइना लदाए